दुनिया के सबसे अमीर लोग उन सभी ने धन इकठा किया और शेयर बाजार के माध्यम से अपनी दौलत बनाई जेफ बेजोस को Amazon के सभी शेयरों का 11 प्रतिशत है Bill Gates को Microsoft के सभी शेयरों का 1 प्रतिशत है Warren Buffett जिसे आज हम दुनिया के सबसे महान निवेशक के रूप में जानते हैं उनके पास Berkshire Hathaway के सभी शेयरों का 16 प्रतिशत है अगर ये लोग शेयर बाजार के जरीए अपनी किस्मत बना सकते हैं और अरबपती बन सकते हैं तो फिर ऐसा क्यों है कि एक छोटा निवेशक अक्सर पैसा गमवा देता है और कुछ घरों में बड़ा नहीं बन पाता है शेयर बाजार को जुआरियों का अड़्डा भी कहा जाता है आप मुझे स्पष्ट रूप से कह सकते हैं कि इन अमीरतम लोगों के उदाहरन तुलनी ये नहीं हैं क्योंकि वे इन व्यवसायों के मालिक हैं आप और मेरे अलावा वे शेयरों को नहीं खरीबते हैं देखो यहीं पर छोटे निवेशक गलत हो जाते हैं ये विभिन्न लोग उन्हीं शेयरों को रखते हैं जिन्हें आप और मैं रखते हैं लेकिन शेयरों को रखने का नजरिया केवल शेयर रखना नहीं है बलकि व्यवसाय को रखना है अरे भाई ये सारे लोग यूँ ही एकदम अमीर नहीं हुए फिडेलिटी इंवेस्टमेंट्स के आंकडों के मताबिक असल में 80% लोग स्टॉक मार्केट में पैसा गमवा देते हैं और जो थोड़े बहुत कमाते हैं उनमें से ज्यादा तर बस किस्मत वाले थे वो कैसे स्टॉक मार्केट में लगातार कमाना है इस प्रोसेस को नहीं समझते लगातार लगातार ऐसा करना बहुत मुश्किल होता है